नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube चैनल Bhakti Bhavna में। दोस्तों, आज मैं बताने वाली हूँ कि घर में है वास्तु तो बिना किसी तोड़ फोड़ के कैसे दूर करें। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप भी श्री राम के भक्त हैं तो कृपया हमारे चैनल को लाइक व सब्सक्राइबर कर लीजिए। दोस्तों, हम सबका अपना अपना सपना होता है कि खुद का घर जिसमें हम सबका परिवार हंसी खुशी से रह सके, परंतु हमारा घर वास्तु के हिसाब से बना है या नहीं यह हमें पता नहीं होता है। और जब भी हमको कोई परेशानी आती है तब हम वास्तु के बारे में जानने की कोशिश करते हैं और हमें परेशानियों का सामना करना पड़ता है। दोस्तों, आज मैं आपको कुछ ऐसी टिप्स बताती हूँ जिनके करने से आप अपने घर का वास्तु दूर कर सकते हैं। बिना तोड़फोड़ कैसे मिटाएं वास्तु दोष। बिना सोचे विचारे मकान बनवाने पर उसमें कई वास्तु दोष आ जाते हैं जिनका असर हमारे जीवन पर पड़ता है। वास्तु शास्त्रियों के अनुसार कुछ मामूली परिवर्तन कर इन वास्तु दोषों को समाप्त किया जा सकता है। दोस्तों, यदि आपके घर की छत पर व्यर्थ का सामान पड़ा हो तो उसे वहां से हटा दे। दोस्तों, यदि हमारे घर का प्लास्टर आदि उखड़ गया हो तो उसकी तत्काल मरम्मत करवा दे। दोस्तों, यदि आपकी रसोई के गेट के ठीक सामने बाथरूम का गेट हो तो यह नकारात्मक ऊर्जा देगा। इस दोष से बचने के लिए बाथरूम तथा रसोई के बीच में एक कपड़े का पर्दा या किसी अन्य प्रकार का पार्टीशन खड़ा कर सकते हैं ताकि रसोई से बाथरूम दिखाई न दे। दोस्तों, इस प्रकार इस दोष को दूर किया जा सकता है। दोस्तों, यदि घर के दरवाजे व खिड़कियां खुलने व बंद होने पर आवाज करते हैं तो उनकी मरम्मत आवश्यक करवा ले। दोस्तों, यदि आग्नेय कोण में रसोई न होने पर गैस चूल्हे को रसोई के आग्नेय कोण में रखकर इस दोष का निवारण कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आप यह भी नहीं कर सकते हैं तो आग्नेय कोण में एक जीरो वाट का बल्ब जलाकर इस दोष से बचा जा सकता है। दोस्तों, यदि ईशान में बोरिंग या अंडरग्राउंड टैंक आदि न बनवा सके तो ईशान कोण में एक सादा जल लोटे में भरकर इस दोष का निवारण कर सकते हैं।
दोस्तों, यदि भूखंड चौकोर नहीं हो तो यह अवश्य देख ले कि लंबाई चौड़ाई की दुगुनी से अधिक न हो। यदि लंबाई चौड़ाई से दुगुनी हो तो अतिरिक्त भूभाग पर स्वतंत्र इकाई का निर्माण करवाया जा सकता है। दोस्तों, वीडियो में बताए गए नियमों का पालन करके घर के वास्तु दोष को दूर किया जा सकता है। दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो कृपया लाइक व सब्सक्राइब कर लीजिए।